Hi, this is Guru here. So once again welcome back to our channel CPR Price Action Trading CPR by Guru. So आज का दिन काफ़ी इजी दिन था ऑप्शन बायर के लिए, पैसा बनाने के लिए। सो इवन तो आज मुझे भी अच्छा पैसा बना, तो ऑलमोस्ट मेरा कैपिटल डबल हुआ। तो ये मेरा लाइव ट्रेडिंग ग्रुप है जिसमें जो लोगों ने मेरे साथ ज्वाइन जुड़ रखे हैं मेरे साथ ग्रुप में, तो जो जो मैं एंट्रीज लेता हूँ, जो जो मेरे प्रॉफिट होते हैं, जो जो मैं ट्रेड लेता हूँ, वो सारी चीज़ें मैं ग्रुप में शेयर करता हूँ। सो आप ये सारे स्क्रीनशॉट देख सकते हो। ऑलमोस्ट आज मुझे लगभग भी देखा जाए तो सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार के अराउंड प्रॉफिट हुआ है। सो अच्छे ट्रेड मिले मुझे। सो अभी चलिए बात करता हूँ कि आज का दिन मैं क्यों बोल रहा हूँ कि ईजी दिन था ट्रेडिंग के लिए। ठीक है, सबसे पहली चीज़ समझिए कि मैंने आपको काफ़ी दिन पहले भी मैंने आपको एक स्ट्रेटजी बताई थी EMA CROSSOVER की और VWAP. मैंने आपको बड़ी सिंपल एक स्ट्रेटजी बताई थी जिसमें मैं यूज़ करता हूँ VWAP, ठीक है, और उसके साथ में मैं यूज़ करता हूँ 9 एंड 20 EMA। ठीक है, ये एक ऐसा पावरफुल स्ट्रेटजी, अगर आप इसके ऊपर थोड़ा काम कर लेते हैं तो आप इजीली प्रॉफिटेबल हो सकते हैं। देखिए आज के दिन में क्या था कि मार्केट में यहाँ पे इसने 200 से रिजेक्शन लिया और कहीं ना कहीं हमारा यहाँ पे 200 मूविंग एवरेज भी था, प्लस यहाँ पे हमारे पास क्या था, पीडीएच भी था, यानी कि पीडीएच प्लस R1 का एक जोन था। ठीक है, मीनवाइल यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने आप देख सकते हैं कि कॉल का चार्ट लगा रखा है, फोर्टी सिक्स टू हंड्रेड का कॉल था और मैंने फोर्टी सिक्स सिक्स हंड्रेड का पुट लगा रखा है। आप यहाँ पे देखिए ऊपर यहाँ पे मार्केट में जाने के लिए रेजिस्टेंस है और मीनवाइल देखिए कॉल ऑप्शन में भी रेजिस्टेंस है। किस चीज़ का रेजिस्टेंस है? कॉल ऑप्शन में रेजिस्टेंस है, एक तो VWAP का रेजिस्टेंस है, ऊपर जाने से वो हर्डल का काम करेगा, प्लस आपके प्लस CPR का एक रेजिस्टेंस है। तो ये दोनों चीज़ें इसको रोक के रखेंगी मार्केट को ऊपर जाने के लिए। सेम एज it is आप पुट में देखिए, पुट में क्या था, पुट में नीचे VWAP था, आप क्या देख सकते हैं नीचे पुट में नीचे VWAP था, तो ये पुट को कहीं ना कहीं सपोर्ट प्रोवाइड करेगा और ये यहाँ पे रिजेक्शन प्रोवाइड करेगा क्योंकि यहाँ पे VWAP भी है और CPR भी है। और यहाँ पे देखिए क्या है, यहाँ पे मूविंग एवरेजेस भी है और पीडीएच भी है। तो इस केस में हम लोग ट्रेड क्या करेंगे, इस केस में देखिए जो मैंने ट्रेड प्लान एग्जीक्यूट किया, मैंने बड़ा सिंपल ट्रेड प्लान एग्जीक्यूट किया। मैंने ट्रेड किया जब मेरा डे लो ब्रेक हुआ, ब्रीच हुआ, यानी कि डे लो ब्रेक हुआ। डे लो ब्रेक होने के पीछे मेरा वेरी बहुत सिंपल सा कारण था कि पहली कंडीशन क्या थी कि मेरे जो कैंडल्स हैं, जो मेरे कैंडल्स हैं वो बेसिकली जो 9 एंड 20 EMA के नीचे ट्रेड कर रहे थे। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये स्पॉट चार्ट में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे क्रॉस हुआ और कैंडल ने नीचे ट्रेड करना शुरू कर दिया और डे लो को ब्रेक कर दिया। और मीन वाइल आप यही चीज़ देखिए, कॉल में भी यही चीज़ हुई, कॉल में भी डे लो ब्रेक हुआ, इसी टाइम पे कॉल में भी डे लो ब्रेक हुआ और मीन वाइल इसी टाइम पे पुट में भी डे हाई ब्रेक हुआ। क्या हुआ? डे हाई ब्रेक हुआ। So this was a perfect entry for going me going for a put trade. तो मैंने यहाँ पे पुट ट्रेड लिया और उसमें मुझे अच्छा खासा प्रॉफिट मिला। तो पहला ट्रेड मैंने यहाँ पे लिया।
सो इसमें मुझे अच्छा खासा लगभग I think दस बारह हज़ार का प्रॉफिट हुआ था ओपनिंग में। Then उसके बाद फिर मैं आ, मुझे कहीं जाना था तो मैं चला गया, तो उसके बाद मैं थोड़ी देर बाद आया, तो फिर मैंने यहाँ पे ये रिवर्सल तो मैं पकड़ नहीं पाया, तो मैंने यहाँ पे एक ब्रेकआउट ट्रेड पकड़ा। यहाँ पे रीज़न क्या था इस ट्रेड के पीछे क्या है, क्योंकि मार्केट ऑलरेडी रिवर्स कर चुका था और अच्छे खासे बड़े बड़े बुल कैंडल बना के एक कंसोलिडेशन कर रहा था। और इस टाइम पे क्या हुआ कि कैंडल्स मेरे 920 के ऊपर ट्रेड कर रहे हैं, ठीक है। तो इस केस में मैं क्या करूँगा, इस केस में मैंने यहाँ पे देखिए क्या किया, यहाँ पे देखिए बेसिकली VWAP भी सपोर्ट दे रहा हूँ, 920 EMA भी सपोर्ट, तो this is the best time for going a call trade. और same as it is meanwhile इसी टाइम पे आप देखिए क्या हुआ, इसी टाइम पे पुट नीचे ट्रेड कर रहा था 920। तो ये एक अच्छा सिनेरियो था मेरे लिए फिर से कॉल जाने के लिए। तो यहाँ पे एक मैंने फिर कॉल का ट्रेड लिया और फिर मैंने फिर यहाँ पे एक पुट का ट्रेड लिया। तो ऑलमोस्ट मैंने पूरे दिन में तीन ट्रेड लिए और तीनों के तीनों मैंने वैसे देखा जाए तो चार पांच ट्रेड लिए, लेकिन मेरे जो आज एक भी ट्रेड मेरा रेड में नहीं है। आप देख सकते हैं, मैं आपको दोबारा दिखा देता हूँ। आ, ये मेरे कुछ स्क्रीनशॉट्स हैं जो मैंने ट्रेड एंट्रीज लिए। आप देख लीजिए एक भी ट्रेड मेरा रेड नहीं है। जो जो मैंने ट्रेड लिए सारे मैंने एंट्री एग्जिट सारी चीज़ें मैंने शेयर करी हैं इस ग्रुप में अपने में, ठीक है। तो अभी मैं आपको ये चीज़ समझाता हूँ कि आप भी कैसे ट्रेड कर सकते हैं। ये मेरा एग्जीक्यूशन का पार्ट मैंने आपको समझाया, लेकिन अभी मैं आपको स्ट्रेटजी पार्ट के ऊपर आता हूँ। देखिए सेम चीज़ है कि ऑप्शन बायर को पैसा कब मिलेगा। ऑप्शन बायर को हमेशा पैसा बनेगा मोमेंटम में, ठीक है। मोमेंटम में पैसा बनेगा। मोमेंटम कब रहता है? मोमेंटम हमेशा तब रहता है, देखो एक स्वाभाविक चीज़ है, मान के चलिए एक तकड़ी है, आपको तकड़ा ना वेट करने वाली एक तकड़ी होती है जहाँ पे आ, लोग सब्जी तोलते हैं जिससे, है ना। यहाँ पे एक डंडा लगा होता है, यहाँ पे आदमी पकड़ के वेट को बैलेंस करता है। देखिए मार्केट में जो मैं सिंपल स्ट्रेटजी समझता हूँ, देखो मान के चलिए कॉल है और मान के चलिए एक पुट है। आपको कॉल में पैसा बनाना है तो आपको कॉल में पैसा कब बनेगा? आपको कॉल में पैसा तब बनेगा जब ये वाला पार्ट ना नीचे जाएगा और ये वाला पार्ट क्या होगा, ऊपर जाएगा। कैसे होगा? जैसे कि यहाँ पे देखिए, इस केस में यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है, पुट क्या हो रहा है, कॉल क्या हो रहा है, ऊपर जा रहा है और पुट क्या कर रहा है, नीचे जा रहा है। तो ये चीज़ में आपको पैसा बनेगा। सेम एज it is मान के चलो आपको पुट में पैसा बनाना है तो उस केस में क्या होना चाहिए, पुट आपको ऊपर जाना चाहिए और कॉल आपका उस टाइम पे नीचे आना। जैसे कि ये वाला सिनेरियो देखिए, इस टाइम पे क्या है कि कॉल डीके हो रहा है और पुट ऊपर जा रहा है। तो ऐसे केस में आप ऑप्शन बायर को पैसा बनता है। ऑप्शन बायर को ऐसे टाइम पे पैसा नहीं बनेगा, ये कंसोलिडेशन में ऑप्शन बायर को पैसा नहीं बनेगा। ऑप्शन बायर हमेशा इस टाइम पे पैसा गवाएगा। हमेशा ऑप्शन बायर को बनता है पैसा जब तक मोमेंटम चल रहा है, जब तक ट्रेंड चल रहा है, ट्रेंड में पैसा बनेगा। ऑप्शन बायर को कभी साइडवेज मार्केट में पैसा नहीं बनेगा। तो हमें क्या करना है, हमें बेसिकली वही एंट्रीज ढूंढनी है जिसमें हमें बेसिकली हमारा जो मोमेंटम कंटिन्यू रहे। तो उस केस में मैं यूज़ करता हूँ सिंपल 9 and 20 EMA।
इसमें मेरा बहुत सिंपल सा रूल है। अगर मान के चलो कैंडल्स 920 के ऊपर ट्रेड कर रहे हैं, जैसे मान के लिए स्पॉट चार्ट मेरा 920 के ऊपर ट्रेड कर रहा है इस टाइम पे, इस टाइम पर अगर मेरा कॉल भी ऊपर ट्रेड कर रहा है तो I will definitely look for a call trade. मैं पुट के बारे में सोचूंगा नहीं, पुट के बारे में तब सोचूंगा जब इसने कॉल ने 920 के नीचे क्रॉस करके ट्रेड करना शुरू कर दिया। अभी ये मेरा पुट में सोचने का टाइम है। मतलब कि देखो, हम लोग ना अक्सर देखा जाता है कि इंट्राडे में बायर ना बायस हो जाता है। बायस होने की वजह से देखो, जैसे सुबह में ये मार्केट गिर रहा था तो लोगों ने पुट ले रखे होंगे, तो वो इस मूवमेंट को पकड़ ही नहीं पाए होंगे क्योंकि उनके दिमाग में पुट ही बैठा हुआ, क्योंकि मार्केट सुबह से गिर रहा तो सडन से एक रिवर्सल कर दिया और उनको मतलब कि अपने ऊपर ट्रस्ट ही नहीं हो रहा कि यार ये चीज़ हो भी सकती, मार्केट फिर से नीचे आएगा। तो वो क्या करेंगे, पुट को एवरेज करते रहेंगे, एवरेज करते रहेंगे, लॉस बुक नहीं करेंगे और एंड ऑफ the time उनका कैपिटल वाइप आउट। मैं आपको एक सिंपल सी चीज़ बताता हूँ कि 920 के ऊपर ट्रेड कर रहा है, अगर स्पॉट ऊपर ट्रेड कर रहा है और कॉल का ऑप्शन भी ऊपर ट्रेड कर रहा है तो आपको हमेशा कॉल का एंट्री लेना है। Same as it is, same as it is अगर आपका पुट 920 एंड VWAP के ऊपर ट्रेड कर रहा है और उस टाइम पे स्पॉट आपका नीचे ट्रेड कर रहा है तो आपको पुट का ट्रेड लेना है। सिंपल पैरामीटर है भाई, जितना जल्दी इस स्ट्रेटजी के ऊपर मास्टर कर लोगे, प्रैक्टिस कर लोगे, ईजिली पैसा बना लोगे। बाकी दुनिया में अनाफ शनाफ दिखाने के लिए बहुत सारे स्ट्रेटजीज हैं, कोई मर्जी फॉलो करे जाओ। मैं आपको चैलेंज के साथ बोलता हूँ कि जितना सिंपल रखोगे अपनी प्राइस एक्शन को, जितना सिंपल अपनी स्ट्रेटजी को रखोगे, आप उतना ईजिली पैसा बना सकते हो मार्केट में। बाकी कॉम्प्लेक्स करने के लिए मेरे पास हज़ारों चीज़ें, मैं आपके लिए कॉम्प्लेक्स कर देता हूँ, ठीक है। लेकिन क्या है ना कि लोग सिंपल चीज़ों को विश्वास नहीं करते और सिंपल चीज़ों के ऊपर ट्रेड नहीं करते। तो वेरी सिंपल सेटअप है जो मैंने लगा रखा है। मैंने चार्ट में कुछ नहीं लगा रखा है, मैंने चार्ट में सिर्फ एक इंडिकेटर लगा रखा है CPR. CPR बेसिकली मैं लेवल्स को यूज़ कर, जैसे मान चलो मैंने पुट लिया है तो मैं पुट कहाँ पे बुक करूँगा, मैं नियरेस्ट पिवट पे बुक करूँगा। अगर मान चलो ये फिर लेवल टूटता तो मैं कहाँ पे नियरेस्ट पिवट पे बुक करूँगा। अगर फिर भी ये लेवल टूटता तो मैं कहाँ पे नियरेस्ट पिवट पे बुक करूँगा। आप देखिए कि ये लेवल्स पे मार्केट अक्सर रुकता है, तो इसलिए मैं CPR indicator यूज़ करता हूँ पिवट्स के लिए, मतलब कि लेवल्स के लिए यूज़ करता हूँ। Then उसके बाद मैं दूसरी चीज़ करता हूँ, ऑप्शन में VWAP को यूज़ करता हूँ, ठीक है। तीसरी चीज़ मैं यूज़ करता हूँ 9 & 20 ये मैं यूज़ करता हूँ। सिंपल तीन चीज़ पे मैं अपना ट्रेडिंग करता हूँ और इसी से मैं पैसा बना रहा हूँ, ठीक है। मेरे लिए अगर ये चीज़ काम कर रही है तो आपके लिए भी ये चीज़ काम कर सकती है। बस फ़र्क क्या है कि आपको इसके ऊपर थोड़ा ट्रस्ट दिखाना और इसके ऊपर प्रैक्टिस करना है और आप ईजिली पैसा बना सकते हो, ठीक है। आप देख लो कि मेरा एक भी दिन में आज एक भी ट्रेड मेरा रेड नहीं है, ठीक है। बाद में जब मुझे प्रॉफिट होगा तो उसके बाद मैंने छोटी आ, पहले मैं तीन तीन सौ क्वान्टिटी में ट्रेड किया, उसके बाद मैंने दो दो लॉट में ट्रेड किया, पैसा फिर भी बनाया मैंने। एक भी ट्रेड रेड नहीं है, एक भी ट्रेड इसको बोलते हैं, ठीक है। इसको बोलते हैं कि ट्रेंडिंग मूव को सही तरीके से, हाँ ठीक है मैंने बड़ा पैसा नहीं बनाया लेकिन मैंने एटलीस्ट जितना मैं कैप्चर कर सकता था उतना मैंने कैप्चर किया, ठीक है। तो ये चीज़ें आप भी कर सकते हैं, लेकिन सही प्राइस एक्शन को समझना ज़रूरी है, कब कॉल लेना कब पुट लेना आपको ये पता होना ज़रूरी है। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा, अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए और मिलते हैं अगले वीडियो में।